आज हम आपके लिए अमृतसर के अंदर एक 153 sq yard का 4 BHK Independent Villa लेके आए हैं, जो कि काफ़ी अच्छा स्पेशियस और काफ़ी लग्जरी विला बनाया गया है। आप ये विला का फ्रंट एलिवेशन देखिए, काफ़ी मॉडर्न और लेटेस्ट डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ये पूरा विला बनाया गया है। आसपास देखिए काफ़ी अच्छी सारे विला तैयार हो चुके हैं। 40 फुट की मेन रोड है, घर के बाहर 10 फुट का एंट्रेंस गेट लगाया गया है। घर के अंदर एंटर करते ही सबसे पहले पार्किंग की स्पेस दी गई है, काफ़ी अच्छी बड़ी ये स्पेस है। फ्लोर के ऊपर आप देखिए टाइल वर्क किया गया है, दीवारों के ऊपर टेक्सचर पेंट है। बाहर आप देखिए काफ़ी अच्छी पार्किंग की स्पेस दी गई है। बड़े आराम से यहाँ पे आप अपनी बड़ी कार इनोवा या एसयूवी कार पार्क कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रंट पे आप 6 फुट का सेटबैक एरिया देखिए, इसके अंदर आप अपनी टू व्हीलर की पार्किंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए आ, पानी का भी प्रोविज़न दिया गया है। यहाँ पे आप अपना छोटा सा गार्डन भी बना सकते हैं। रोशनी वेंटिलेशन के लिए प्रॉपर पूरे घर के अंदर विंडो दी गई है। काफ़ी अच्छा बड़ा स्पेशियस ये घर बनाया गया है। इसका फ्रंट 25 फुट है और इसकी लंबाई 55 फुट है। घर के अंदर एंटर करते ही सबसे पहले देखिए लॉबी की स्पेस है। पूरे घर के अंदर आप देखिए बेज कलर की विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है, प्रॉपर डाउन सीलिंग की गई है। डाउन सीलिंग के अंदर आप देखिए काफ़ी अच्छा वॉलपेपर लगाया गया है। पूरे घर के अंदर 8 फुट के चौखट दरवाजे लगाए गए हैं। काफ़ी अच्छी बड़ी स्पेशियस ये लॉबी है। लॉबी के अंदर प्रॉपर आप अपना sitting area cum dining area बना सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए इसी लॉबी के एरिया से ही स्टेयर के ऊपर फर्स्ट फ्लोर की तरफ जा रही है। सामने KITCHEN की स्पेस दी गई है और यहीं सामने देखिए आप DRAWING ROOM की स्पेस दी गई है। काफ़ी अच्छा बड़ा ये DRAWING ROOM दिया गया है। फ्लोर के ऊपर आप देखिए वुडन पैटर्न की टाइल लगाई गई है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए काफ़ी बड़ी विंडो है। प्रॉपर डाउन सीलिंग का काम किया गया है। कमरों के अंदर स्प्लिट एसी की वायरिंग आपको करके दी जा रही है। एक दीवार के ऊपर आप देखिए काफ़ी अच्छा डिज़ाइनर पैटर्न का वॉलपेपर लगाया गया है। ये मेटालिक वॉलपेपर है, नाइट के अंदर काफ़ी ग्लो करता है। पूरे घर का लेआउट काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया है। पूरे घर के अंदर जितनी भी इलेक्ट्रिकल फिटिंग है ये सारे ब्रांडेड कंपनी की यूज़ की गई है। प्रॉपर कंसील्ड लाइट लगाई गई है वारंटी वाली। आप लॉबी देखिए काफ़ी बड़ी ये लॉबी है। लॉबी के ऑपोजिट ही KITCHEN की स्पेस दी गई है। KITCHEN के अंदर आप देखिए एल शेप का काउंटर बनाया गया है। प्रॉपर वॉल के ऊपर आप देखिए टाइल लगाई गई है, डाउन सीलिंग का काम किया गया है।
रोशनी और वेंटिलेशन के लिए देखिए काफ़ी बड़ी विंडो दी गई है, डबल बोल का सिंक लगाया गया है, चिमनी के एग्जॉस्ट का प्रोविज़न दिया गया है। काफ़ी अच्छी बड़ी ये KITCHEN की स्पेस है। KITCHEN के अपोजिट ही लॉबी होने की वजह से यहाँ पे आप अपना सिटिंग एरिया कम डाइनिंग एरिया बना सकते हैं। ग्राउंड फ्लोर पर दो बेडरूम है, आइए आपको बेडरूम दिखाते हैं। बेडरूम का आप देखिए काफ़ी अच्छा बड़ा ये साइज़ है। एक वॉल के ऊपर वॉलपेपर लगाया गया है जिससे कमरा काफ़ी सुंदर लग रहा है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो का प्रोविज़न दिया गया है। काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ का ये बेडरूम है। प्रॉपर इसके अंदर आप अपना double bed with side table लगा सकते हैं। टीवी के बेड के अपोजिट टीवी यूनिट बनवा सकते हैं। वॉलपेपर देखिए काफ़ी अच्छी हाई क्वालिटी के सारे वॉलपेपर यूज़ किए गए हैं। इस रूम के साथ आपको सेपरेट एक Dressing एरिया दिया जा रहा है। यहाँ पे आप अपनी फुल हाइट की वार्डरोब बनवा सकते हैं। काफ़ी अच्छी ये स्पेस दी गई है। इसी के साथ अटैच बाथरूम है। आइए आपको बाथरूम दिखाते हैं। बाथरूम के अंदर आप देखिए प्रॉपर टाइल, फ्लोर टाइल और वॉल टाइल लगाई गई है। ऑनेक्स फिनिश की देखिए वॉल टाइल का यूज़ किया गया है। काफ़ी सुंदर ये टाइल लग रही है। बाथरूम के अंदर आप देखेंगे तो जैगवार कंपनी की फिटिंग आपको इंस्टॉल करके दी जा रही है। काफ़ी ब्रांडेड एक फिटिंग है। रोशनी और वेंटिलेशन के लिए प्रॉपर रोशनदान दिया गया है। काफ़ी अच्छा स्पेशियस डिज़ाइनर ये बाथरूम बनाया गया है। आइए अब आपको सेकंड बेडरूम की तरफ लेके चलते हैं। काफ़ी अच्छे स्पेशियस डिज़ाइनर ये सारे बेडरूम और बाथरूम बनाए गए हैं। लॉबी एरिया देखिए। स्टेयरकेस के नीचे की स्पेस आप स्टोर यूज़ कर सकते हैं। सेकंड बेडरूम के अंदर भी आप देखिए फ्लोर पे विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है। एक दीवार के ऊपर वॉलपेपर लगाया गया है। प्रॉपर डाउन सीलिंग है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। पूरे घर के अंदर आप देखेंगे तो लाइट कलर का वॉल पेंट किया गया है और प्रॉपर वुड फिनिश की चौखटों के ऊपर पेंट किया गया है। देखिए डिज़ाइनर ये काफ़ी एक्सक्लूसिव वॉलपेपर है। इसी के साथ अटैच बाथरूम दिया गया है। बाथरूम के अंदर आप देखिए लाइट और डार्क ग्रे टोन की टाइल लगाई गई है। मार्बल फिनिश की ये टाइल है। शावर के लिए ग्लास पार्टीशन लगाया गया है। पूरी जैकवार कंपनी की बाथरूम की फिटिंग इंस्टॉल की गई है। काफ़ी अच्छे बड़े स्पेशियस ये पूरे बाथरूम बनाए गए हैं। इसी के साथ आप देखेंगे तो एक रास्ता बाहर डक्ट की तरफ जाता है। काफ़ी अच्छी बड़ी ये डक्ट की स्पेस दी गई है। आप देखिए वाटर का इनलेट आउटलेट पॉइंट पॉइंट बनाया गया है। इस एरिया को अपना वॉशिंग एरिया बना सकते हैं। ऊपर इसको जाल लगा के कवर किया गया है सेफ्टी के लिए। पूरे घर के अंदर रोशनी वेंटिलेशन के लिए डक्ट का काफ़ी यूज़ होता है। ये 153 sq yard का 4 BHK का Independent Villa है। काफ़ी स्पेशियस ब्यूटीफुल ये विला है।
ये विला एक गेटेड सोसाइटी के अंदर लोकेटेड है। यहाँ पे प्रॉपर सड़कें, सीवरेज, सेंट्रल पार्क, हर एक तरह की फैसिलिटी यहाँ पे है। चौबीस घंटे यहाँ सिक्योरिटी गार्ड रहता है। अगर आप इस तरह का विला लेना चाहते हैं तो आप हमारे से कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि इन विलों के ऊपर बड़ा ईजिली आपको होम लोन भी मिल जाएगा। हमारी दी हुई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, unlock super property bell icon को प्रेस कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। इसी तरह की अच्छी इन्फॉर्मेशन हम लोग आपके लिए लेके आते रहते हैं। फर्स्ट फ्लोर पर एंटर करते सबसे पहले देखिए पैसेज एरिया दिया गया है। प्रॉपर डाउन सीलिंग का काम किया गया, कंसील लाइट लगाई गई है, स्टेयरकेस के ऊपर स्टील की रेलिंग लगाई गई है। फ्लोर के ऊपर आप देखेंगे तो ऑनेक्स फिनिश की टाइल लगाई गई है। सेपरेट आप देखिए एक पूजा रूम के लिए स्पेस दी गई है। काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे आप अपना पूजा रूम बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको कर्टन लगा के कवर्ड भी कर सकते हैं। फर्स्ट फ्लोर पर दो बेडरूम अटैच बाथरूम है, आइए आपको वो दिखाते हैं। काफ़ी अच्छा बड़ा स्पेशियस ये बेडरूम है। प्रॉपर डाउन सीलिंग का काम किया गया है, रोशनी वेंटिलेशन का पूरा प्रोविज़न दिया गया है। स्प्लिट एसी की वायरिंग आपको पूरे कमरों के अंदर करके दी जा रही है। काफ़ी अच्छे तरीके से आप इस रूम को पूरा डेकोरेट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी स्पेस है। इसके साथ ही अटैच बाथरूम दिया गया है। बाथरूम देखिए, बाथरूम के अंदर आप देखिए ग्रे और बेज कलर का कॉम्बिनेशन लगाया गया है, काफ़ी अच्छा ही लग रहा है। दीवारों के ऊपर आप देखेंगे तो चार फुट बाय दो फुट की टाइल लगाई गई है और जैगवार कंपनी की पूरी बाथरूम की फिटिंग इंस्टॉल है। रोशनी वेंटिलेशन का भी पूरा प्रोविज़न दिया गया है। बाथरूम का आप लेआउट देखिए, काफ़ी अच्छे तरीके से पूरा इस बाथरूम का यूज़ किया गया है। आइए अब आपको सेकंड बेडरूम की तरफ लेके चलते हैं। सेकंड बेडरूम जो कि फ्रंट की तरफ है, काफ़ी बड़ा और स्पेशियस बेडरूम है। प्रॉपर विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है, डाउन सीलिंग का काम किया गया है। इस बेडरूम के साथ अटैच एक स्टैंडिंग बालकनी है और एक सिटिंग बालकनी की स्पेस दी गई है। काफ़ी बड़ी विंडो रोशनी वेंटिलेशन के लिए दी गई है। घर की स्पेस ज़्यादा होने की वजह से आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छे बड़े स्पेशियस बेडरूम बनाए गए हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से इस पूरे घर का लेआउट बनाया गया है। काफ़ी स्पेशियस लग्जरी ये पूरा बनाया गया है। इस बेडरूम के साथ भी अटैच ड्रेसर एरिया दिया गया है। ड्रेसर एरिया के लिए काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है। ड्रेसर एरिया के बोथ साइड पे आप अपनी फुल हाइट की वार्डरोब बनवा सकते हैं। काफ़ी अच्छी स्पेस है। इसके साथ भी अटैच बाथरूम दिया गया है। काफ़ी अच्छा बड़ा स्पेशियस ये भी बाथरूम बनाया गया है। इसके अंदर भी लाइट बेज कलर की टाइल का यूज़ किया गया है। प्रॉपर बाथरूम की पूरी फिटिंग जैगवार कंपनी की इंस्टॉल की गई है।
घर के अंदर सबसे ज़्यादा यूज़ बाथरूम का किया जाता है। प्रॉपर तरीके से इनके लेआउट और डिज़ाइन किए गए हैं और काफ़ी अच्छी ब्रांडेड कंपनी की फिटिंग लगाई गई है। रोशनी वेंटिलेशन का भी प्रॉपर ध्यान रखा गया है। अगर आपको ये फोर BHK का विला पसंद आया तो आप हमारे दिए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। काफ़ी अच्छी प्राइम लोकेशन पे ये प्रॉपर्टी है। आइए आपको स्टैंडिंग बालकनी दिखाते हैं। बाहर आप देखिए स्टील की और ग्लास की रेलिंग लगाई गई है। घर के बाहर आप देखिए काफ़ी अच्छे विला बने हुए हैं। इस पूरे कंपाउंड के अंदर अभी 35 फैमिलियां शिफ्ट हो चुकी हैं। काफ़ी अच्छी प्राइम लोकेशन के ये ऊपर ये प्रॉपर्टी है। शहीदा साहब गुरुद्वारा और टाला साहब गुरुद्वारा के काफ़ी नज़दीक ये प्रॉपर्टी है। ये प्रॉपर्टी Taran Taran Road के ऊपर लोकेटेड है। आप ये बालकनी की स्पेस देखिए, काफ़ी अच्छी बड़ी ये बालकनी दी गई है। प्रॉपर डाउन सीलिंग और कंसील लाइट लगाई गई है। फ्लोर के ऊपर आप देखिए तो वुडन पैटर्न की टाइल लगाई गई है। बाहर आप देखिए ग्लास और स्टील की रेलिंग है। घर के बाहर 40 फुट की रोड है, प्रॉपर ग्रीन बेल्ट दी गई है। जो लोग शहर के अंदर छोटी गलियां के अंदर रहते हैं और वो कंजेशन से परेशान हैं तो वो उनके लिए काफ़ी अच्छी ऑप्शन है। शहर के काफ़ी नज़दीक ये प्रॉपर्टी है। शहीदा साहब गुरुद्वारा से सिर्फ डेढ़ किलोमीटर के डिस्टेंस के ऊपर ही आपको विला मिल जाएगा। बैक साइड का आप ये ओपन टेरेस देखिए, प्रॉपर टेरेस के ऊपर टाइल वर्क लगाया गया है। डक्ट एरिया को प्रॉपर आप देखिए फाइबर शीट से कवर किया गया है। एसी की जितनी भी आउटलेट है वो सारी लाइंस यहाँ पे दी गई हैं। इसके अलावा आप देखिए एक स्टील का स्टेज के ऊपर टेरेस की तरफ जा रहा है। काफ़ी अच्छी डिटेलिंग के साथ ये पूरे विला को तैयार किया गया है। विला की बैक साइड पे देखिए सेंट्रल पार्क की स्पेस दी गई है। कॉलोनी के अंदर काफ़ी चौड़ी सड़कें होने की वजह से आपको यहाँ पे पार्किंग का कोई इशू नहीं आएगा। सेंट्रल पार्क की स्पेस दी गई है, बच्चे वहाँ पे बड़े आराम से यहाँ पे अब खेल सकते हैं। इसके अलावा बाउंड्री वॉल गेटेड कंपाउंड होने की वजह से 24 घंटे यहाँ सिक्योरिटी गार्ड रहता है। बाहर का कोई भी एक्स्ट्रा ट्रैफिक यहाँ पे नहीं आता है। बिल्कुल सेफ सिक्योर ये एरिया है। विला से कुछ डिस्टेंस के ऊपर ही का, काफ़ी अच्छी बड़ी पार्क की स्पेस दी गई है। आप ये पार्क देखिए, काफ़ी अच्छे तरीके से इसको पूरे को मेंटेन किया गया है। सेंटर में एक फाउंटेन भी लगाया गया है। इसका नाइट का व्यू काफ़ी अच्छा होता है जब सारे कॉलोनी के लोग इकट्ठे बैठ के यहाँ पे एंजॉय करते हैं। अगर आपको ये प्रॉपर्टी पसंद है और आप इस तरह का ही विला लेना चाहते हैं, ये एक सौ तिरपन sq yard का फोर BHK का स्पेशियस बड़ा विला दिया गया है। इसको परचेज़ करने के लिए आप हमारे दिए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। इस विला की कीमत सिर्फ पैंसठ लाख रुपए है। बड़ा इजीली इसके ऊपर आपको लोन मिल जाएगा। Amritsar के अंदर आप कोई प्रॉपर्टी सेल परचेज़ कर रहे हैं तो हमारे से कांटेक्ट कीजिए। Thank you for watching my video.